नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम आप सभी का UPTET हिंदी के इस चैनल पर स्वागत करता हूँ। हम इस चैनल के माध्यम से देखेंगे कि UPTET की परीक्षा में परीक्षा की क्या डिमांड है, अर्थात मांग क्या है परीक्षा की, परीक्षा का प्रारूप क्या होगा, परीक्षा के अंतर्गत क्या syllabus डिसाइड है, अर्थात विषय वस्तु क्या है, कौन सी किताबें रिकमेंड करनी है, कौन सी किताबें पढ़नी है विद्यार्थियों को, क्या नहीं पढ़ना है, जो कि बेहद ज़रूरी चीज़ है कि आपको इस परीक्षा के अंतर्गत क्या नहीं पढ़ना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये UPTET की परीक्षा परीक्षा नियामक प्राधिकारी इलाहाबाद के द्वारा आयोजित की जाती है। इसके अंतर्गत दो प्रकार के पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। जो पेपर वन होता है, पेपर वन वो एक से पाँच तक के कक्षा में अर्थात प्राइमरी स्तर का पेपर होता है, प्राथमिक स्तर का पेपर होता है। इसमें अध्यापक बनने के लिए आपको पेपर वन देना होता है और छः से आठ तक के लिए पूर्व माध्यमिक स्तर का या अपर प्राइमरी लेवल का जो पेपर होता है उसके लिए पेपर टू होता है। अगर आप छः से आठ तक में अध्यापक बनना चाहते हैं तो आपको पेपर टू देना होता है। इसके साथ ही एक बात और जाननी जरूरी है कि विगत वर्षों से जो एक ढर्रा चला आ रहा था, जो एक क्रम था, उसमें कुछ ऐसा था कि जो बच्चे बीएड करते हैं वो छः से आठ के पेपर देने के लिए योग्य होते हैं और उनकी जो भर्तियां होती हैं वो जो छः से आठ तक की जो भर्तियां निकलती थीं उसमें वो उनकी रिक्त पदों पर भर्तियां होती थीं। परंतु पिछले वर्ष से या पिछले साल से सरकार ने बीएड वालों को भी प्राथमिक स्तर के पेपर देने के लिए योग्य कर दिया है। तो अब प्राथमिक स्तर की वैकेंसियों में, प्राथमिक स्तर की रिक्तियों में बीएड करने वाले बच्चे भी अपीयर हो सकते हैं, बैठ सकते हैं, अर्थात परीक्षा को दे सकते हैं। तो आइए एक छोटी सी चर्चा और करते हैं। चूँकि ये एलिजिबिलिटी एग्ज़ाम है अर्थात पात्रता परीक्षा है, तो इसके लिए किसी भी जनरल कैंडिडेट को डेढ़ सौ में नब्बे अंक पाना अर्थात सिक्सटी परसेंट ऑफ वन फिफ्टी पाना आवश्यक होता है। यानी कि ये परीक्षा कुल डेढ़ सौ अंकों की आयोजित की जाती है, जो कि डेढ़ सौ क्वेश्चंस के साथ और डेढ़ सौ मिनट में हल करनी रहती है। प्रत्येक क्वेश्चन का एक नंबर होता है और शायद एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट का समय मिलता है। इसके अतिरिक्त एक बात और है कि इसमें किसी भी तरह का नकारात्मक अंक, नकारात्मक कटौती नहीं होती है, यानी कि अंकों की कोई कटौती नहीं हो रही है, no negative marking, negative marking नहीं है। इसलिए आप डेढ़ सौ क्वेश्चन बिना किसी सोच के कर सकते हैं ईजिली। मेरा पूरा फोकस ये रहेगा कि जितना भी syllabus मैं कवर करूँ, जैसा कि आज के नोटिफिकेशन से ये पता चला कि परीक्षा को 28 नवंबर के आसपास में कहीं एडजस्ट करने की कोशिश हो रही है, अर्थात दिसंबर से पहले, ठीक है। इसका मतलब ये भी है कि शायद नेक्स्ट ईयर वैकेंसीज या रिक्तियाँ आ जाएं जिसकी सहायता से आप सहायक अध्यापक बन सकते हैं। तो हमारा फोकस ये रहेगा कि चूंकि आज 20-21 नवंबर, 20-21 सितंबर हो रहा है, तो अब से मोटी मोटा दो महीने का समय है। तो दो महीने में अगर आप कोर्स कंटेंट पढ़ने लगोगे तो आप एक क्रैश कोर्स की भांति ही पढ़ सकते हो, यानी कि वीडियोस छोटी आएंगी, फैक्ट ज़्यादा रहेंगे, समझने में परेशानी होगी। तो इससे अच्छा हमारी टेक्निकल टीम ने ये सोचा कि हम वीडियोस ऐसे बनाएंगे कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे, उसके साथ जो इर्द गिर्द उसके और क्वेश्चंस बन सकते हैं, यानी कि जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे उसको हम लोग संभावित प्रश्नों को भी उसमें शामिल करेंगे। उसके साथ हम एक टेस्ट का प्रोसेस बनाएंगे जिसमें बाकी बातें धीरे-धीरे लेक्चर्स में, वीडियोस में जैसे जैसे प्रोसीड होगा वो चीज़ें क्लियर होंगी। तो सबसे पहले समझते हैं परीक्षा का प्रारूप, जो कि हमने देख लिया। परीक्षा का प्रारूप क्या है, तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर है जिसमें 150 प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर है जिसमें 150 प्रश्न पूछे जाएंगे। उसके अलावा परीक्षा की मांग क्या है, परीक्षा की मांग ये है कि कुल पाँच विषय हैं, ठीक है, लेकिन आपको कुल मिलाकर के 60 परसेंट पाना है, अर्थात हर विषय में अपना कट ऑफ नहीं है। आप चाहें तो किसी विषय में दो नंबर भी पाएँ और बाकी चार में आप थर्टी मार्क्स पाएँ, तो आप उस तरीके से भी पास हो सकते हैं, ठीक। विषय वस्तु क्या है, तो इसके लिए अभी हम लोग syllabus इसका देखेंगे कि क्या syllabus रिकमेंडेड है परीक्षा के साइट पे और क्या चीज़ें पूछी जा रही हैं, अर्थात उस syllabus के डेप्थ में कहाँ से चीज़ें पूछी जा रही हैं। किताबें, तो मैं आपको कुछ बेसिक्स, बेसिक books रिकमेंड करूंगा, चूँकि समय अभाव है, समय भी बहुत ज़्यादा नहीं है, तो आप बुक के थ्रू नहीं जा सकते। फिर भी आप बाज़ार में उपस्थित कोई भी ऑब्जेक्टिव बुक, जो भी टीईटी की ऑब्जेक्टिव बुक हो, लाइक मैं किसी प्रकाशन का नाम नहीं लूँगा, जो भी आपको ऑब्जेक्टिव बुक मिलती है जिसमें प्रीवियस ईयर पेपर हो, कोशिश ये करनी है कि हम प्रैक्टिस पेपर से अच्छा है कि हम प्रीवियस ईयर पेपर लें, यानी कि विगत वर्षों के प्रश्न पत्रों को ठीक से हल करें। आप एक ओ एम आर की शीट लेकर के आएँ, उस पर विगत वर्षों के प्रश्नों को डेढ़ सौ क्वेश्चंस को आप बबल भर के, अर्थात गोले को काला करके ढाई घंटे का समय रख करके आप प्रश्नों को हल करें। किसी भी पब्लिकेशन की आप बुक लेकर के आएँ जिसमें उत्तर की त्रुटियां कम हो या ना हो।
किताब क्या नहीं पढ़ना है। देखिए, सबसे ज़रूरी बात किसी भी परीक्षा के लिए ये होती है कि आपको क्या नहीं पढ़ना है ये ज़रूर पता होना चाहिए। लाइक आप टीईटी की परीक्षा में अपीयर होने जा रहे हो, टीईटी की परीक्षा में सम्मिलित होने जा रहे हो और आपने UPSC के syllabus से निकाल करके पूरा syllabus कवर कर लिया है, तो इस बात की संभावना बहुत ज़्यादा है कि आपका कहीं सिलेक्शन यूपीटीईटी में रुके मत, अर्थात हो जाए। परंतु आप मिनिमम एफर्ट में, इसको बोलते हैं ऑप्टिमाइजेशन, आप कितने ऑप्टिमम स्टडी में आप कितना बेहतर रिजल्ट दे सकते हो, जिसको प्रोडक्टिविटी भी कहते हैं, उत्पादकता कहते हैं, हमारा फोकस इस चीज़ पे होना चाहिए। आपके पास दो महीने हैं, मैं आपको गारंटी देता हूं अगर आप हमारे चैनल को 100% फॉलो करें, जो चीज़ें जैसे बताई जाएं आप उस चीज़ को वैसे फॉलो करें, उसके अतिरिक्त आप कुछ भी मत पढ़िए, कुछ भी मत पढ़िए, चाहे आपके पास कोई भी कंटेंट मिल रहा हो, किसी दूसरे के पास कोई भी कंटेंट हो, आप दूसरे की 5000 पेज की मोटी कॉपी देखकर मत डरिए, आप केवल अपने कंटेंट पढ़ के जाइए। मैं आपको गारंटी देता हूं आप अध्यापक पात्रता परीक्षा केवल इन दो महीनों में अच्छे अंक अर्जित करके पास कर लेंगे। और अगर आपने हमारे द्वारा पढ़ाए हुए कंटेंट के प्रॉपर नोट्स बनाए तो आप 30 में से 30 अंक अर्जित कर लेंगे, अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है। चलिए आगे चलते हैं। तो सबसे पहले आज की शुरुआत करते हैं एक कोट के साथ कि जहां तक रास्ता दिख रहा है वहां तक चलिए, आगे का रास्ता वहां पहुंचने के बाद दिखने लगेगा। तो दोस्तों, मैंने आपको अभी ये बताया कि आप रास्ता देखना पहले चाहते हैं जबकि चलना नहीं चाहते। तो मेरा वही कहना है कि हमारे चैनल के साथ आप जुड़िए, इसको सब्सक्राइब करिए और इसके साथ चलिए। आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे, हम अपनी ओर से आपको कंटेंट की कोई भी कमी नहीं होने देंगे और आपको भरपूर कंटेंट मिलेगा, टेस्ट पेपर्स मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे, पीडीएफ्स मिलेंगे, हर चीज़ मिलेगी, ईजिली मिलेगी और सही जगह मिलेगी। तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। इस कोट को फिर से एक बार ध्यान से देखिए, जहां तक रास्ता दिख रहा है वहां तक चलिए, आगे का रास्ता वहां पहुंचने के बाद दिखने लगेगा। ठीक है, आप पहले पात्रता परीक्षा क्लियर करिए, उसके बाद आप अपने आप टीईटी, सुपर टीईटी के लिए बिल्कुल प्रिपेयर हो जाएंगे, कमर कस लेंगे। और इन दो महीनों में हम लोग गागर में सागर भरने जैसी स्थिति करने वाले हैं। आप हमारे वीडियोस को फॉलो करिए और बिल्कुल ब्लाइंडली फॉलो करिए। आप हमारा सबसे कमज़ोर छात्र भी अच्छे से अच्छा अंक अर्जित कर सकता है, ये मुझे पूर्ण विश्वास है। तो चलिए, परीक्षा पैटर्न में मैंने बताया कि पांच विषय समाहित हैं कुल। तो इसमें सबसे पहला विषय है बाल विकास, उसके साथ ही पूछता है आपका शिक्षण कौशल या जीवन कौशल, प्रबंधन एवं अभिवृत्ति। तो ये जो बाल विकास है इसके क्वेश्चंस बेसिक्स होते हैं, लाइक कुछ क्वेश्चंस ऐसे ऐसे होते हैं जो आप अपनी समझ से कर सकते हैं। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें अनेक वैज्ञानिकों ने, अनेक प्रयोगकर्ताओं ने अपने सिद्धांत दे रखे हैं, तो वो क्वेश्चंस फैक्चुअल हैं जो आपको रटने होंगे, वो आपको बिल्कुल बताया जाएगा, आप उसको रट सकते हैं। उसके बाद इसमें दो भाषाएँ पूछी जाती हैं। पहली भाषा होती है हिंदी। ये प्राथमिक स्तर की बात हम लोग कर रहे हैं, मैं फिर से एक बार बताना चाहता हूँ, ये बात हम लोग प्राथमिक स्तर की कर रहे हैं, इसको पेपर वन बोलते हैं। तो हाँ, मैं कह रहा था कि पहली भाषा होती है हिंदी। हिंदी में आपकी बेसिक हिंदी पूछी जाएगी, जिसका syllabus मैं अभी थोड़ी देर बाद डिस्क्राइब कर दूंगा। दूसरी भाषा होती है अंग्रेजी अथवा संस्कृत अथवा उर्दू। तो इसमें से आपको अंग्रेजी, संस्कृत या उर्दू में से कोई एक भाषा चुन करके करनी होती है, जिसमें तीन तीस प्रश्न आते हैं। उसके बाद होता है गणित, जो कि बेसिक गणित होती है, लगभग दसवीं स्तर तक की गणित होती है। अगर आपने अपने साथ इंसाफ करके ईमानदारी से दसवीं तक के स्तर की गणित लगाई है, इवन अगर आपने आठवीं तक के स्तर की गणित लगाई है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद होता है पर्यावरण अध्ययन, ENVIRONMENT। ENVIRONMENT के पोर्शन में ये दिखने के लिए ENVIRONMENT है, बट इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, राजव्यवस्था, अन्य चीज़ें भी समाहित हैं। इसके भी कुल तीस प्रश्न होते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि हर प्रश्न पत्र जो भी खंड है, हर खंड समान अंक का है, लेकिन फिर भी हम फोकस उस अंक पर करेंगे जिसमें कम से कम समय में हम अधिक से अधिक अंक अर्जित कर लें। तो ऐसा कुछ पोर्शन है हमारे पास पर्यावरण अध्ययन का। जैसे पर्यावरण अध्ययन में अगर हम लोग तीस पन्ने भी पढ़ के जाएं या चालीस पन्ने पढ़ के जाएं तो मेरा पूर्ण विश्वास है कि उसमें से आप तीस अंक बड़े आराम से अर्जित कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम पर्यावरण अध्ययन के syllabus को जानते हैं और इसी को शुरू करते हैं। पर्यावरण अध्ययन, पर्यावरण अध्ययन के सब टॉपिक्स में मैंने आपको बताया विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र और पर्यावरण के कुल तीस प्रश्न आते हैं। अगर हम इसकी विषय वस्तु देखते हैं तो विषय वस्तु बहुत ही बेसिक और आधारभूत है, जैसे परिवार, भोजन, स्वच्छता, स्वास्थ्य, आवास, पेड़ पौधे, हमारा परिवेश, मेला, स्थानीय पेशे से जुड़े व्यवसाय। अब इसमें एक समझ डेवलप करनी है, एक समझ का विकास करना है कि आप बच्चों को कैसे पढ़ा सकते हैं। तो आपको भी ये syllabus पढ़ के ऐसा लग रहा होगा कि परिवार में क्या पूछ सकता है, तो ये समझ बेसिकली आपकी डेवलप होनी चाहिए, क्योंकि आपको आगे चल के प्राथमिक स्तर के बच्चों को ये चीज़ें समझानी है अगर आप सहायक अध्यापक के पद पर आते हैं।
तो परिवार में आप हर तरह का ब्लड रिलेशन, भोजन में आप जो भी खाते हैं, किस तरह के भोजन, शाकाहारी हैं, मांसाहारी हैं, सर्वाहारी हैं, व्हाट एवर यू आर, ठीक है, जिस तरह के भी आप हैं, तो इससे संबंधित प्रश्न नहीं आते हैं। प्रश्न आता है भोजन को विज्ञान के रूप में देखिए तो आपको पता चलेगा कि कार्ब्स कितना लेना है, कार्बोहाइड्रेट कितना लेना है, विटामिन्स कितनी होने चाहिए, या फिर कितनी ऊर्जा की ज़रूरत होती है एक स्वस्थ मनुष्य को, ठीक है। इस तरह की चीज़ें आपको ज़रूरत होती हैं। उसमें भी कुछ तत्वों का आ जाएगा, लाइक आप कैल्शियम की मात्रा कितनी जो होती है, दूध में कैल्शियम पाया जाता है, अधिकतम पाया जाता है, अंडे में प्रोटीन पाया जाता है या दालों में पाया जाता है, ठीक है, आयरन पाया जाता है आपका स्पेनिच में पाया जाता है या फिर पालक में पाया जाता है। इस तरह से प्रश्न आपके पूछते हैं। तो आगे हम लोग चलते हैं। तो भारतीय नदियाँ, नदियों से प्रश्न पूछता है कि उद्गम कहाँ है, कहाँ गिरती हैं, कहाँ किस नदी से मिलती हैं, लाइक संगम है इलाहाबाद का कि कौन-कौन सी नदियाँ मिलती हैं। पर्वत पठार से कुछ प्रश्न पूछते हैं। यातायात से महाद्वीप कितने हैं, कौन बड़ा कौन छोटा, किसमें कौन सा देश या प्रदेश स्थित है, महासागर कितने हैं, कौन सा किधर है, इस बारे में पूछ सकता है। अपने प्रदेश के बारे में कुछ जानकारियाँ पूछती हैं कि हमारा प्रदेश क्या है, कौन सी नदियाँ बहती हैं, ठीक है। आ, फिर आते हैं हम संविधान पर। तो संविधान का जो पोर्शन है उसमें आता है शासन व्यवस्था, कि हमारी शासन व्यवस्था किस तरह से चलती है। शासन व्यवस्था मतलब कि शासन चल रहा है, मान लीजिए संसद है तो संसद के तीन भाग होते हैं कि एक राष्ट्रपति है, एक निम्न सदन है, एक उच्च सदन है, अर्थात एक लोकसभा है निम्न सदन, एक उच्च सदन, उच्च सदन है आपका राज्यसभा, ठीक है। कौन किसको संबोधित करता है, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है या फिर लोकसभा में लोकसभा स्पीकर बैठता है, ठीक है। इस तरह की चीज़ें हैं। फिर आता है स्थानीय स्वशासन। स्थानीय स्वशासन सबसे पहले कब भारत में आया, तो हम देखते हैं चोल साम्राज्य में भी स्थानीय स्वशासन का वर्णन है और चोलों में काफ़ी ये प्रसिद्ध था, ठीक है। उसके बाद फिर जब हम लोग आते हैं तो स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को कहा जा रहा है, ये ब्रिटिश काल में। उसके बाद फिर अगर हम लोग आते हैं तो बलवंत राय मेहता एक महोदय थे, उनके रिकमेंडेशन पे फिर थ्री टीयर सिस्टम या तीन स्तरीय पंचायतों का गठन किया जा रहा है, जो नागौर के राजस्थान में सबसे पहले शुरू की गई। अन्य चीज़ें हम देखते जाएंगे, ठीक है। उसी प्रकार नगर पालिका, नगर प्रशासन, जिला प्रशासन, प्रदेश प्रदेश की शासन व्यवस्था कैसे चलती है, राज्यपाल का क्या काम है, विधान परिषद किन किन राज्यों में है, जो छः राज्यों में है, ठीक है। विधानसभा तो लगभग हर जगह है। फिर व्यवस्थापिका, न्यायपालिका और कार्यपालिका। अभी पीईटी का जो एग्ज़ाम हुआ है हाल ही में, उसमें न्यायपालिका से संबंधित एक छोटा सा प्रश्न पूछा कि न्यायपालिका आपकी कैसी है, तो हमारी न्यायपालिका स्वतंत्र है, ऑप्शन में कुछ और दिया हुआ था। तो इस तरह से फिर आता है आपका राष्ट्रीय पर्व। हमारे राष्ट्रीय पर्व कौन कौन से हैं, तो दो अक्टूबर भी हमारा एक तरह का राष्ट्रीय पर्व है जिसमें गजटेड हॉलीडे होता है हम लोग का, ठीक है। बापू का जन्म दिवस है, एटीन सिक्सटी नाइन में वो पोरबंदर में गुजरात में जन्मे थे महात्मा गांधी। उसके बाद फिर आता है राष्ट्रीय प्रतीक। हमारे राष्ट्रीय प्रतीक क्या है? तो नेशनल एम्बलम जो हमारा है वो अशोक स्तंभ है, आपका सारनाथ का अशोक स्तंभ है जिसमें सिंह बना हुआ है, ठीक है। तो अशोक स्तंभ की बात आती है। फिर उसके बाद हम लोग आते हैं मतदान। तो मतदान की प्रणाली पूछ सकता है आर्टिकल 324 में आपका निर्वाचन आयोग आता है, किस प्रकार का आयोग है, वैधानिक है, संवैधानिक है, कैसी बॉडी है, इसके विषय में डिस्कस करेंगे। फिर आता है राष्ट्रीय एकता। तो राष्ट्रीय एकता बहुत ही ज़रूरी है, आपको पता है। अ, फिर एक क्वेश्चन पूछता है कि पर्यावरण की क्या आवश्यकता है, क्या महत्व है, इन सारी चीज़ों को हमें इससे संबंधित कुछ रीजनिंग वाले क्वेश्चन आएँगे कि आप उसे अपने रीजनिंग से कर सकें, अपनी बौद्धिक स्तर से जज करें और फिर निर्णय लें और फिर कर दें। इसके अतिरिक्त हमें क्यों पढ़ाया जाता है पर्यावरण, इसका क्या महत्व है, पर्यावरण शिक्षा क्यों लेनी चाहिए। आजकल आपका एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट या धारणीय विकास करके आ, आ रहा है, ये सारी चीज़ें सतत मूल्यांकन, इससे संबंधित कुछ ऐसे प्रश्न आते हैं जो रीजनिंग बेस्ड होते हैं और आपको अपनी समझ के अनुसार उस प्रश्नों को सही करना होता है। तो आप विश्वास मानिए, अगर आप पूरी शिद्दत से इस क्लास को देखते हैं तो आपकी समझ ऑटोमेटिकली अपने आप ही विकसित होती चली जाएगी। अब मैंने एक syllabus इसके अतिरिक्त बनाया हुआ है। पिछले वर्षों में देखिए लिखा हुआ है टीईटी के पूर्व परीक्षा प्रश्न के आधार पर पर्यावरण अध्ययन। ये तो वो syllabus था जो रिकमेंड किया गया है टीईटी की परीक्षा के लिए, जो मैंने अभी तक पढ़ा। लेकिन जो प्रश्न आए हैं वो डेप्थ में आए हैं, ठीक है। डेप्थ मतलब जो एक समग्र अनुभव है मेरा। अ, मैंने कुल 12 प्रारंभिक परीक्षाओं के एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं, तो जिसमें एसएससी स्तर की भी परीक्षाएँ हैं, बैंकिंग की भी परीक्षाएँ हैं, रेलवेज़ की भी परीक्षाएँ हैं। उसके अलावा मैंने इंजीनियरिंग का गेट एप्टीट्यूड जो टेस्ट होता है, graduate aptitude test for engineers, उसको भी दो बार ही क्वालिफाई किया है। तो अनेक एग्ज़ाम देने का जो आयाम है उस पर बेस्ड मैंने एक पिछले टीईटी के पेपर को भी अध्ययन करके मैंने एक क्या बोलते हैं समरी, एक जिस्ट क्रिएट किया कि पेपर में जो चीज़ें पूछी जा रही हैं टॉपिक उस पर ज़्यादा फोकस करिए। तो हम लोग उस पर फोकस करना शुरू करते हैं। सबसे पहले पर्यावरण को ही डिस्कस करते हैं। तो पर्यावरण में आता है पर्यावरण की परिभाषा। तो भाई पर्यावरण की क्या परिभाषा है? परिधन आवरण, जिससे भी, जिस आवरण से भी आप चारों ओर से घिरे हुए हैं वो पर्यावरण है। पर्यावरण के घटक, फिर एक टॉपिक इसके अंदर में आएगा कि कुछ जैविक घटक हैं, कुछ अजैविक घटक हैं, कभी-कभी ऊर्जा घटकों के रूप में भी ले लिया जाता है, ठीक है। फिर पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है और पारिस्थितिकी क्या होती है। तो ये पारिस्थितिकी का हिंदी होता है आपका इकोलॉजी और पारिस्थितिकी तंत्र का हिंदी होता है आपका इकोसिस्टम। तो इकोलॉजी, इकोलॉजी, तो लॉजी मतलब होता है ये लोगोस से बना हुआ है हमारा एक शब्द। लॉजी जो है इकोलॉजी। तो ये जो लॉजी शब्द है ये लोगोस से बना हुआ है। लोगोस मतलब होता है अध्ययन, यानी कि किसी चीज का अध्ययन, इको का अध्ययन, ठीक है। यानी कि किसी भी जीव और उसके समुदाय के पारस्परिक संबंध का अध्ययन कर रहे हैं। तो ये एक विस्तृत टॉपिक है, जबकि पारिस्थितिकी तंत्र एक सब टॉपिक है। अगर ये इकोलॉजी है अर्थात पारिस्थितिकी है तो इसके अंदर में ये इको सिस्टम होगा, ठीक है, क्योंकि ये अध्ययन नहीं है, ये पारस्परिक संबंध, जो संबंध है वो ये इकोसिस्टम है, और जो अध्ययन है पूरा लोगोस है जिसमें इकोलॉजी आ रही है वो ये है, ठीक है। तो ये एक सब टॉपिक है, आगे हम लोग इसको विस्तार से पढ़ेंगे। फिर आता है आपका कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह, ऊर्जा का प्रवाह जैसे कई सारे पिरामिड्स आ रहे हैं, खाद्य पिरामिड आ रहा है, आ, किसी का पिरामिड उल्टा बन रहा है, किसी का पिरामिड सीधा बन रहा है, ठीक है। आ, इसको ध्यान से समझेंगे। मेनली तालाब का पिरामिड के बारे में पूछा हुआ है एक बार टीईटी में। ग्रीन हाउस गैसें क्या होती हैं, ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, वैश्विक उष्मायन क्या हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें इंटर रिलेटेड है कि higher the temperature of the body lower will be the wavelength it sends, ठीक है। तो ये और इमिट्स, जैसे कहने का मतलब है कि सूर्य जो है अत्यंत तापमान पर रहता है, उसके बाहरी सरफेस का टेम्परेचर जो है सिक्स थाउजेंड केल्विन या डिग्री सेंटीग्रेड किसी में भी लीजिए, तो दो सौ तिहत्तर का फासला है बीच में। तो <clears throat> जब उसको आप सूर्य के टम मतलब सूर्य से जब भी आपकी वेव्स किरणें निकल रही हैं तो उसकी जो वेवलेंथ होंगी वो छोटी होगी, यानी कि सूर्य और सन हमेशा शॉर्ट वेवलेंथ इमिट करेगा, छोटी किरणों को निकालेगा, आप ऐसे समझिए, ठीक। लेकिन जब वो आपके पृथ्वी पर आती हैं तो कुछ ऐसा होता है कि यहाँ से लड़ने के बाद आती हैं, जगह जगह टकराती हैं, तो उससे होने के बाद उसमें ऊर्जा का लॉस होगा। आपको भी समझ में आता है कि ऊर्जा का लॉस होना ही होना है। तो जब ऊर्जा का लॉस होगा तो वो छोटी विकिरण जो आएगी वो बड़ी विकिरणों में या बड़े रेडिएशंस में कन्वर्ट हो जाती है, और फिर वो बड़े रेडिएशंस यहाँ पर उपस्थित कुछ ऐसी गैसें हैं जैसे सी ओ टू, उनके नाते वो पृथ्वी को छोड़ करके नहीं जा पाती है, ठीक है। तो जब वो विकिरण पृथ्वी को छोड़ करके नहीं जा पा रहे हैं, अर्थात इसी वायुमंडल में इंट्रैप हो जा रहे हैं, इसी वायुमंडल में रह जा रहे हैं, ठीक है, तो वो धीरे-धीरे ऊष्मायन करते हैं, पृथ्वी का तापमान बढ़ाते हैं, जिसको हम लोग ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तो हम लोग इसको ठीक से जानेंगे कि कौन सी ग्रीन हाउस गैसें हैं वही जो ऐसा करने के लिए उत्तरदायी हैं, ठीक है। या फिर हम लोग ओजोन के बारे में जब पढ़ेंगे तो हम लोग जानेंगे कि ओजोन का छिद्र जो है वो कहाँ पर है, या फिर ओजोन के लिए मोस्टली रिस्पॉन्सिबल थी आपकी सी एफ सी या एच सी एफ सी, ठीक है। जो भी गैसें हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स जो थी वो हमारे ओजोन में जाती थी, जो कि फ्रिज से निकलती थी, एसी से, जो भी हमारे, अ, ऐसे, अ, कूलिंग चीज़ें हैं जो कूलिंग रेफ्रिजरेशन देती हैं, ठीक है, या प्रशीतक हिंदी में बोलते हैं। अ, फिर तो वो चीज़ें जो है ओजोन लेयर में हम लोग पढ़ेंगे, किस तरह की अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस होती हैं, वो सब कुछ हम लोग विस्तार में डिस्कस करेंगे। परंतु अभी जो ये दो महीने का समय है उसमें हम केवल गागर में सागर भरने वाला काम करेंगे, परीक्षा उपयोगी चीज़ें पढ़ेंगे। और मैं आपसे पहले भी कह चुका हूँ कि वो चीज़ें आपको सुपर टीईटी तक बहुत ही लाभ देंगी। फिर आता है वन्य जीव अभ्यारण्य कि भारत में कहाँ कहाँ कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य है, उसका क्या नाम है, ठीक है, लोकेशन क्या है, ये सब कुछ पूछा पूछा जाता है। उद्यान कौन कौन से हैं, ठीक है। <clears throat> फिर आता है वर्णक लवण। वर्णक लवण ये होते हैं, वर्णक बेसिकली बेसिकली ये पिगमेंट के बारे में बात करता है कि आपका क्लोरोफिल हरा रंग देता है, लाइकोपिन टमाटर में होता है लाल रंग देता है, इसी तरीके से ज़ैंथोफिल होता है पीला देता है। तो इसके विषय में हम लोग बात करेंगे कि कौन सा ये फैक्ट है बेसिकली। फिर मानव गतिविधियाँ, मानव आप जान ही रहे हैं बहुत खेल कूद मचाया हुआ है, मानो जगह जगह एसी लग रहा है, कूलर लग रहा है, सॉरी कूलर से तो नहीं उतना डिस्टर्बेंस है, एसी लग रही है या फिर रेफ्रिजरेशन है, तरह तरह के प्लांट बैठाए जा रहे हैं, गैसें निकलती हैं, तो हमारा जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता है, अम्लीय वर्षा होती है या फिर अन्य चीज़ें होती हैं, ठीक है, ताजमहल का रंग पीला हो रहा है, क्यों हो रहा है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें पढ़ लेंगे जलवायु के प्रभाव में। वा वानस्पतिक नाम, अब किसी भी चीज़ का एक वानस्पतिक नाम होता है जिसे हम लोग साइंटिफिक नेम भी कभी कभी कहते हैं या वैज्ञानिक नाम भी कहते हैं। जैसे आपका अगर आम ही है तो आम का एक वानस्पतिक नाम होता है मैंगीफेरा इंडिका, या फिर अगर सांप है तो शायद उसका नाजा नाजा होता है, इसी तरह का ब्रेसिका कंप्रेस्टिस होता है आपका, फिर उसके बाद आपका पीसम सेटाइवम होता है मटर का, तो अन्य ऐसे बहुत सारे साइंटिफिक नाम हैं और भी हैं, ठीक है, पावो क्रिस्टेटस होता है मोर का, और भी बहुत सारे नाम हैं। तो इसके विषय में हम लोग पढ़ेंगे कुछ वनस्पतिक नाम पर्टिकुलर जो पूछे हुए हैं या कुछ एक्सपेक्टेड, कुछ ऐसे जो संभावित हैं पूछ सकते हैं, ठीक है, जो हाल ही में चर्चा में रहे हों उनके नाम हम लोग पढ़ लेंगे। इसके अलावा हम एक खाद्य श्रृंखला पढ़ेंगे कि कौन किसको खाता है, कौन सा उत्पादक है, कौन प्राथमिक उपभोक्ता है, द्वितीयक है, तृतीयक है, ठीक है, इस तरह की चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। फिर ओजोन के बारे में हमने डिस्कस कर ही लिया था। Red data book, red data book एक बुक होती है जिसमें उन जीवधारियों या प्रजातियों के बारे में डिस्कशन होता है जो या तो विलुप्त प्राय हैं, एक्सटेंट हो गए हैं, या तो विलुप्त हो गए हैं, या तो ठीक है संकट ग्रस्त हैं, या फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है उनको। तो ये पब्लिश की जाती है आईयूसीएन के द्वारा, जिसका फुल फॉर्म है international union for conservation of nature, इसके द्वारा पब्लिश की जाती है। तो आप लोगों से तो अभी केवल यही पूछता है कि रेड डेटा बुक कौन पब्लिश करता है, तो आईयूसीएन एक क्वेश्चन ये पूछा हुआ है, ठीक है। पृथ्वी और उसकी गति और उसका प्रभाव, ये टॉपिक हम लोग भूगोल में भी डिस्कस करेंगे, इसको हम लोग स्किप करके आगे बढ़ते हैं।
फिर आता है प्रदूषण स्तर कि प्रदूषण किस स्तर का है, ठीक है। कभी हम लोग देखते हैं ऑरेंज टाइप प्रदूषण हो रहा है, ऑरेंज टाइप पोल्यूशन में पहुँच गया है, ठीक है। इसके विषय में पर्यावरण जागरूकता जो कि आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप एक मनुष्य हैं और आप रिस्पॉन्सिबल हैं अपने देश के लिए, क्योंकि हमेशा याद रखिए राष्ट्र सर्वोपरि, आप चाहें जो भी बन जाएं राष्ट्र सर्वोपरि है, उस विषय में हमेशा सोचना चाहिए। तो आप पर्यावरण के विषय में जागरूक रहिए, ऐसा कोई भी काम मत करिए जिससे आपके देश को, आपके आपके शहर को, आपकी ज़मीन को नुकसान पहुंचता हो या वायुमंडल को नुकसान पहुँच, किसी को भी नुकसान पहुंचता हो। फिर कृत्रिम वर्षा, क्या कारण है कि कृत्रिम वर्षा हो रही है और कहा जाता है कि पहली बारिश में मत नहाइए, जब भी पाँच जून के आसपास आपका मानसून टकराता है तो उसके बाद जब उत्तर भारत में आता है तो पहली बारिश जो भी होती है वो थोड़ी सी खतरनाक होती है, क्योंकि सल्फर डाइऑक्साइड जो निकल रहा है आपके व्हीकल्स से, जो कि ऑटोमोबाइल है, उससे ऊपर जाता है और फिर इस तरह से कृत्रिम वर्षा का पूरा प्रोसेस हम लोग समझेंगे। बायोडीजल, तो बायोडीजल अब क्या किया है कि किसी भी पेट्रोल में ब्लेंड करते हैं, ब्लेंड यानी कि मिक्सिंग करते हैं एक बायोडीजल की, जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि डीजल है और बायो है, ठीक है। तो विदेशों में तो मक्का से भी एथेनॉल बनाया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे जट्रोफा हम लोग बेसिकली जो है करते हैं, इस तरह से मिलाते हैं। फिर आपसे एक चीज़ और पूछता है कि टी ई एल क्या है, टेट्राएथिल उस सब के बारे में हम लोग पहुँचेंगे, एंटी नॉकिंग एजेंट है वो। फिर अम्लीय वर्षा मैंने अभी बता ही दिया है आपका। प्रदूषण और मापक एजेंसी, तो सी पी सी बी जो है central board for pollution control of pollution, ऐसा करके सी पी सी बी एक संस्था है भारत में जो कि आपके पोल्यूशन कंट्रोल के ऊपर वर्क करती है। जैसे अभी कुछ वर्ष पहले, शायद दो साल पहले, या मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, ढाई साल पहले, दो ढाई साल पहले, तीन साल पहले एक ऑयल स्पिल हो गई थी। कोई वेसल था जो कि चेन्नई में जा रहा था, यानी कि कोई नाव थी बड़ी जो चेन्नई में जा रही थी और उसमें ऑयल्स के ड्रम रखे हुए थे जो स्पिल कर गया, ठीक है। तो जब भी किसी समुद्र के तल पर ऑयल गिर जाता है तो जो भी जीवधारी नीचे जीवित होते हैं उन्हें सांस लेने में, अन्य प्रकाश के जाने में, अन्य चीज़ों में प्रॉब्लम होती है। तो उससे बहुत सारे जीवधारी वहाँ पर, यानी कि मछलियाँ या फिर जो भी जलीय जीव होते हैं, वो मरे पाए गए। तो इस तरह की चीज़ें सी पी सी बी जो है कंट्रोल करती है, देखती है। फिर आता है आपका चिपको आंदोलन। तो चिपको आंदोलन तो आप लोगों ने कभी ना कभी सुना ही होगा। चिपको आंदोलन में क्या था कि पेड़ों के, मान लीजिए कि ये कोई पेड़ है तो पेड़ों के चारों ओर लोग खड़े हो जाते थे, ठीक है, हाथ बांध के एक दूसरे से, ये हाथ बांध के खड़े हो गए, ठीक है, और कहते थे कि पेड़ों पेड़ों को काटने से पहले हमें काट दिया जाए। तो चिपको आंदोलन बेसिकली ये उत्तराखंड में स्टार्ट हुआ था, जो कि सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा स्टार्ट किया गया था। फिर आता है गैसीय अपशिष्ट, तो इसको हम लोग विस्तार में डिस्कस करेंगे। अब आता है दूसरा टॉपिक, राज व्यवस्था। राज व्यवस्था में आता है संसद। तो हमारी संसद मैंने बताया तीन चीज़ों को मिलाकर बनाई बनाई हुई है। पहला तो राष्ट्रपति है, उसके बाद है उच्च सदन, निम्न सदन, ठीक है। स्थानीय स्वशासन, तो इसके विषय में भी हमने डिस्कस कर लिया है। भारतीय संवैधानिक विचार, तो भारत का जो संविधान है आपको पता है कि वो बरोड कॉन्स्टिट्यूशन आप कह सकते हो कि 1935 का जो भारत शासन अधिनियम है उसके द्वारा तो बहुत सारी चीज़ें ली गई हैं, लगभग सत्तर प्रतिशत चीज़ें उसके द्वारा ली गई हैं। उसके अतिरिक्त भारत में ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है, जैसे मूल अधिकार लिया गया, मूल कर्तव्य लिया गया आपका रशिया से लिया गया है, ठीक है। उसके बाद बंधुत्व लिया गया, फ्रेटर्निटी जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, फ्रांस से लिया गया। फिर नीति निर्देशक तत्व तो आपके आयरलैंड से लिया गया है, ठीक है। फिर आपका ये समवर्ती सूची आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, जापान से भी कुछ लिया गया है, ठीक है। इस तरीके से अन्य अलग अलग देशों से कुछ ना कुछ चीज़ें ली गई हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग शॉर्ट में डिस्कस करेंगे जब इसका टॉपिक आएगा तो। उसके अलावा हम लोग आते हैं लोकसभा की कार्यवाही, किस तरह से कार्यवाही हो रही है, ठीक है। डबल सिटिंग कौन आहूत करता है, यानी कि ज्वाइंट सिटिंग जिसको बोलते हैं, संयुक्त अधिवेशन कौन आहूत करता है, कौन ज्वाइंट सिटिंग का या संयुक्त अधिवेशन को कौन अध्यक्षता करता है। न्यायपालिका, एक प्रश्न पूछा हुआ था अभी मैंने आपको बताया, तो न्यायपालिका की क्या है व्यवस्था। राज्य और उनकी समुद्री सीमाएँ, ये भूगोल का टॉपिक है, फिर भी हम डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से राज्य हैं, जैसे ये गुजरात हो गया आपका, ठीक है, तो ये जो है सबसे ज़्यादा वाटर बॉडी से लगा हुआ है, गुजरात की वाटर बॉडी सबसे लंबी है, यानी कि ये सबसे ज़्यादा समुद्री सीमा शेयर करता है आपकी। उसके अलावा अगर अन्य देश से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा हम लोग की अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है वो बांग्लादेश के साथ है, साथ शेयर होती है, ठीक है। फिर हम लोग आते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ, विश्व की संस्थाएँ, विश्व की कई संस्थाएँ हैं, जैसे यूनेस्को हो गया, ठीक है, जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में अभी यूनेस्को ने आपका धौलावीरा को शामिल किया है, तो ये भी एक क्वेश्चन है जो पूछा जा सकता है हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से। और उसके अलावा और बहुत सारी संस्थाएँ हैं, जैसे यूनाइटेड नेशन हो गया, जिसको हम लोग विस्तार में देखेंगे। जैसे यूनाइटेड नेशन यहाँ पे हो गया, देखिए यूनाइटेड नेशन के कुल पाँच भाग हैं, जिसमें आपकी अलग-अलग चीज़ें हैं। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है, संयुक्त महासभा है, संयुक्त राष्ट्र महासभा है, उसके बाद एक सुरक्षा परिषद है जिसका पाँच स्थायी सदस्य होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। भारत वर्तमान में अस्थायी सदस्य भी है और जो दो महीने के लिए इसके मुख्य या फिर कार्यकारी चुने जाते हैं, उस समय भारत अभी उसकी अध्यक्षता भी कर रहा है इस समय, ठीक है। और इसमें बेसिकली चार सदस्य थे उन्नीस सौ इकहत्तर में, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, ठीक है, चाइना को भी शामिल कर लिया गया था, तो पी फाइव कंट्रीज हो गए, यानी कि परमानेंट फाइव कंट्रीज हो गई, जिसमें यूएसए है आपका, उसके बाद ब्रिटेन है, रशिया है, चाइना है और फ्रांस है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग <clears throat> अगला कि उनके मुख्यालय, उसकी संस्थाएं, उनके मुख्यालय हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। फिर आता है राष्ट्रगीत। हमारा राष्ट्रगीत क्या है? तो जनगण मन है ना शायद, नहीं जनगण मन नहीं है बच्चों, हम लोग का राष्ट्रगीत जो है वंदे मातरम है, जिसको बंकिम नाथ चटर्जी ने या बंकिम नाथ चट्टोपाध्याय जो भी आप बोले, बंकिम चंद्र, सॉरी सॉरी बंकिम नाथ नहीं, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने, बंकिम नाथ चटर्जी ने लिखा हुआ है। और ये इनका जो है ये आनंद मठ नामक पुस्तिका से लिया गया था, और जो आनंद मठ पुस्तिका एक सन्यासी विद्रोह हुआ था उससे प्रेरित है, उसमें उसके बारे में वर्णन किया गया। फिर आता है राष्ट्रगान। तो राष्ट्रगान हमारे गीतांजलि के लेखक शायद लिखे हैं 1913 में उनको नोबेल प्राइज़ मिला था, जिनका नाम है रविन्द्रनाथ टैगोर। तो इनका पूरा फैमिली हिट बहुत टैलेंटेड था। तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है, या रविन्द्रनाथ ठाकुर जो भी आप कहना चाहें, तो ये ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने केवल भारत का ही राष्ट्रगान नहीं बल्कि आमार सोनार बांग्ला यानी कि बांग्लादेश का भी राष्ट्रगान लिखा है, ठीक है। उसके अलावा हमारे राष्ट्रीय ध्वज, देखिए पिंगली वेंकैया को अभी सेलिब्रेट किया गया है, तो हो सकता है कि पिंगली वेंकैया जिन्होंने ध्वज की सबसे पहले जो है ध्वज को बनाया था, उनके बारे में कोई प्रश्न पूछ ले। तो राष्ट्रीय ध्वज कब एक्सेप्ट किया गया, तो ये बहुत थोड़ा सा टिपिकल है क्योंकि बच्चे मोस्टली इसको गलत कर देते हैं। तो ये 22 जुलाई 1947 1947 को एक्सेप्ट किया गया था। यूनाइटेड नेशन बता ही दिया मैंने, ठीक है, राष्ट्रगान राष्ट्रगीत सब बता दिया। अब आते हैं भारत के भूगोल पर। भारत का भूगोल, ठीक है, तो भारत और विश्व का भूगोल, हालांकि ये भूगोल सतही स्तर का ही पूछा जाता है, फिर भी हम इसको अपने ओर से कोई भी कसर नहीं होने देंगे। प्रश्नों के माध्यम से हम इसको प्रीवियस प्रश्न करेंगे और आगे के लिए भी हम लोग प्रिपेयर रहेंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चों, हमारी पृथ्वी, हमारी पृथ्वी नहीं, बेसिकली हमारी प्यारी प्यारी पृथ्वी, क्योंकि रह तो हम इसी पे रहे हैं, ठीक है। तो जो भी कुछ है वो सब पृथ्वी का ही है, ठीक है। हमारी पृथ्वी के बारे में डिस्कस करेंगे, लाइक इसमें ऊपरी अपर क्रस्ट है, फिर मेंटल है, फिर कोर है, लिक्विड कोर होता है, ठीक है। आ, अंदर ऐसा माना जाता है कि लिक्विड है, ठीक है। और पृथ्वी के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें, जैसे अपर क्रस्ट में क्या चीज़ें पाई जाती हैं, सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है, तो ऑक्सीजन पाया जाता है। उसके अलावा आपका सियाल सीमा नीफे कि ठीक है, सिलिकॉन और एल्युमिनियम पाया जा रहा है, जिसको सियाल बोल रहे हैं, सीमा बोल रहे हैं, सिलिकॉन और मैग्नीशियम पाया जा रहा है, ठीक है। और फिर नीफे पाया जा रहा है निकिल और फेरस या निकिल और आयरन पाया जा रहा है अंदर के क्रोड में, ठीक है। तो इसके विषय में हम लोग पूरी तरह से डिस्कस करेंगे। फिर आता है सौर मंडल। तो हमारा सौर मंडल जो है, अभी हमारे गैलेक्सी का जो नाम है, जैसे सौर मंडल का मतलब क्या हो गया कि सौर एक सूरज है और मंडल है, मतलब आसपास में अन्य ग्रह जो है घूम रहे हैं। तो जब भी बिग बैंग थ्योरी हुई उतने दूर पर नहीं जाएंगे हम लोग, बट ठीक है, उसमें एक हमारा सूरज था, बाकी चीज़ें ठंडी हो गई, हमारा सूरज जल रहा है, सूरज एक तारा है, ठीक है। ये सारी चीज़ें जाननी भी तो ज़रूरी हैं जो हमारे पृथ्वी को प्रकाशित करता है। पृथ्वी ग्रह जो होते हैं उनका अपना कोई प्रकाश नहीं होता है, तारों का अपना प्रकाश होता है, उसमें नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया होती रहती है। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है संलयन का, one H one one H one two H four. तो ये हम लोग देखेंगे कि दो हाइड्रोजन के नाभिक जो है मिलकर के एक हीलियम का नाभिक बना रहे हैं और ढेर सारी एनर्जी जो है शायद two point six M E V ऐसा कुछ निकालते हैं, मुझे एग्जैक्टली अभी डेटा अभी अभी नहीं याद है, ठीक है। तो हम जब इसको आगे करेंगे तो देखेंगे। फिर आता है पृथ्वी पर खींची गई विभिन्न काल्पनिक रेखाएं, यानी कि इसको ध्यान से थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमारी पृथ्वी है तो इस पर दो तरह की रेखाएं खींची जाती हैं। एक तो रेखा ये है, सॉरी, ये मान लीजिए हमारी पृथ्वी है, तो एक रेखा ये है, ये है भूमध्य रेखा, ठीक है, जो बिल्कुल ऐसे घिरी होती है। अगर आप उस बगल से भी देखें तो बिल्कुल ऐसे घिरी होगी ये, ठीक, यानी कि पूरी सर्कुलर रेखा है, ये भूमध्य रेखा है। इसके अतिरिक्त भी जो है अन्य रेखाएँ भी बिल्कुल सर्कुलर फॉर्म में ही, ऐसे जैसे भूमध्य रेखा है उसी तरीके से अन्य रेखाएँ भी होती हैं। तो ये भूमध्य रेखा अगर हम लोग एक साइड से केवल देखें और अन्य रेखाएँ, ठीक। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो जानना जरूरी है कि कर्क रेखा और मकर रेखा, ठीक है। तो समय के साथ हम लोग देखेंगे कि साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, नॉर्थ कैसे होता है, तो इस भूमध्य रेखा के ऊपर की स्थिति नॉर्थ यानी कि उत्तर और नीचे की स्थिति साउथ ली जाती है। तो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री साउथ में, ठीक है, मकर रेखा, ठीक। तो कर्क रेखा को बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और नीचे मकर रेखा को बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ठीक है। आ, इसको हम लोग विस्तार से देखेंगे, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। एक एक टॉपिक जो भी मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ इसको हम लोग बिल्कुल विस्तार से देखेंगे, एक एक चीज़ पढ़ाई जाएगी, कुछ भी छोड़ा नहीं जाएगा। विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी, जैसे बहुत सारी ज्वालामुखी हैं, ओजस सलादो है, कोटापैक्सी है और भी बहुत सारी हैं। भारत में एक है, आप चाहें तो कमेंट में उसका नाम लिख सकते हैं, ठीक है, जो कि अंडमान निकोबार में है, मैं इतना आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। उसके अलावा भारत की नदियाँ, अनेक नदियाँ हैं, जिसमें आपसे टीईटी के स्तर पर केवल पश्चिमगामी नदियाँ और पूर्वगामी नदियाँ यही पूछता है, ठीक है, कि कौन कौन सी नदियाँ पश्चिम की ओर बहती हैं। तो इसमें एक नर्मदा फेमस नदी है, दूसरी नदी का आप नाम मुझे बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं, ताप्ती है, दूसरी नदी ताप्ती है बच्चों, ठीक है, आप मत बताइए। नदियों के अन्य नाम, कुछ नदियां हैं जिनके कुछ अन्य नाम भी होते हैं, ठीक है, तो वो हम लोग समय के साथ शतुद्री हो गया, ठीक है, कुभा हो गया, ठीक, उसके अतिरिक्त परशुड़ी हो गया, ठीक है, अन्य नदियां हैं जो भी सप्तसिंधु नदियां थीं उनके कुछ अन्य नाम थे, या उसके अलावा भी कुछ नदियां हैं जिनके कुछ अन्य नाम हैं, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। नदियों के किनारे बसे नगर, ये ये भी इस समय इंपॉर्टेंट है, इसे भी हम डिस्कस करेंगे। वायुमंडल के स्तर, जैसे विभिन्न स्तर होते हैं, E T M S T होता है, मैंने याद किया था E T M S T से, यानी कि troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere and exosphere, ठीक है। बहिर्मंडल यहाँ से शुरू करते हैं, तो ट्रोपोस्फीयर तुम्हारा क्षोभ मंडल, समताप मंडल, इस तरीके से करके अलग अलग स्तर हैं। उसमें किसी में टेम्परेचर बदलता है, किसी में रेडियो होता है, किसी में बलून उड़ता है, किसी में हवाई जहाज उड़ता है। तो आप देखेंगे कि किस तरीके से कौन सा मंडल डिसाइड है, और इसके विषय में हम लोग syllabus स्टार्ट होने पे विस्तार से पढ़ेंगे। वायुमंडल में कौन कौन सी गैसें हैं जिस पर हमेशा प्रश्न पूछता है कि तेईस परसेंट ये है, अठहत्तर परसेंट वो है, ठीक है, या इक्कीस परसेंट है, एक परसेंट में अन्य गैसें हैं, आयतन के हिसाब से कैसे है, ठीक है। तो इसको हम लोग फिर पूरी तरह से डिस्कस करेंगे आगे चल के। नदियों का कौन सा उद्गम है, कहाँ से निकलती हैं, कहाँ गिरती हैं, भूकंप क्या होता है, ठीक है, इसके विषय में थोड़ा सा और डिस्कस कर सकते हैं कि प्राइमरी वेव, सेकेंडरी वेव और एल आपकी सरफेस वेव जो है ये कैसे कैसे ट्रेवल कर, करती हैं, सबसे तेज चलती हैं प्राइमरी वेव, सबसे नीचे चलती हैं एल वेव। लेकिन भूकंप जब भी आता है तो एल वेव सबसे ज़्यादा डिवास्टेशन करती हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा विध्वंसक होती हैं, सारे घर जो गिरते हैं वो एल वेव के कारण ही गिरते हैं। फिर आता है आपका शैलों के प्रकार कि आग्नेय शैलें होती हैं, ठीक है, यानी कि इग्नियस रॉक होता है, मेटामॉर्फिक होता है, यानी कि अवसादी से, एक तो अवसादी शैलें होती हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं इंग्लिश में, अवसादी शैलें होती हैं। फिर मेटामॉर्फिक होती हैं, कायांतरित या रूपांतरित शैलें होती हैं, तीन प्रकार की शैलें हैं, उनके विषय में हम लोग जानेंगे। मिट्टी और इनका विस्तार की कौन सी मिट्टी कहाँ है, कपास के लिए कौन सी उपयुक्त है, ठीक है, लेटराइट मिट्टी क्या है, लीचिंग क्या होता है, विभिन्न चीज़ें हम लोग जानेंगे। फिर आता है हिमालय और उसकी चोटियाँ, कि हिमालय और उसकी चोटियों से बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं। जैसे एक बार पूछा है कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो उसमें पहला ऑप्शन के टू दिया हुआ था, ठीक है। तो हम लोग जानेंगे कौन सा हिमालय कहाँ स्थित है, कुमायूं हिमालय क्या है या अन्य हिमालय कहाँ पर है, ठीक है। तीन श्रेणियां हैं, शिवालिक श्रेणी है, दून्स क्या होते हैं, मतलब जो भी उसमें मैदान बसे हुए हैं, ठीक है। महाभारत कब बोलते हैं, कहाँ बोलते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम लोग विस्तार से डिस्कस करेंगे। उसके अतिरिक्त हम लोग आते हैं वैश्विक रेगिस्तान, विश्व में कहाँ कहाँ रेगिस्तान है, जैसे हमारा रेगिस्तान है, ठीक है, वो भी पश्चिम साइड में है, सहारा का रेगिस्तान है, फिर अटाकामा मरुस्थल है, बहुत सारा गोबी का डेजर्ट है, बहुत सारा डेजर्ट है, ठीक है। तो ये हम लोग देखेंगे कि हमेशा विश्व में पश्चिम साइड में ही, उत्तर पश्चिम में या पश्चिमी छोर पर आपके मोस्टली मरुस्थल होते हैं, क्यों ऐसा होता है, ठीक है, कौन सा मरुस्थल कहाँ स्थित है, जो फैक्चुअल चीज़ें हैं वो भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। वैश्विक नदियों के नाम, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि पूछा जाता है कि नील नदी को कहाँ का वरदान कहते हैं, तो इजिप्ट या मिस्र का वरदान कहते हैं। इस तरह की थोड़ी छोटी छोटी चीज़ें हम लोग देखेंगे। फिर आता है हम लोग का विज्ञान, इतिहास और अन्य। तो मैंने ये अन्य तथ्य में सारे तथ्य आते हैं, मिसलिनियस आता है, ठीक है। विज्ञान में आपके तीनों तरह के विज्ञान आएंगे, यानी कि भौतिक विज्ञान आएगा, केमिस्ट्री आएगा यानी कि रसायन विज्ञान आएगा, और तीसरा जीव विज्ञान या बायोलॉजी आएगा, ठीक है। तो विज्ञान में सब कुछ आता है। इतिहास के प्रश्न अभी तक कम पूछे गए हैं, लेकिन अगर हम लोग अपर टीईटी यानी कि पेपर टू यानी कि छः से आठ तक की बात करें तो हम लोग इतिहास भी उसी मद्देनज़र से, या जो सुपर टीईटी होगा हम लोग इतिहास उस मद्देनज़र से पढ़ेंगे, उस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे, और आपको इतिहास का एक थरो नॉलेज दिया जाएगा, जिसके जो कि चार या पाँच या छः लेक्चर्स में ही कवर किया जाएगा, या अगर आपकी डिमांड होती है तो लेक्चर्स बढ़ाए जा सकते हैं, बट जिस हिसाब से प्रश्न पूछे हैं क्वेश्चंस या डिस्कशन उसी के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। तो मानव उपयोगी कुछ पौधे होते हैं, ठीक है, जैसे हमेशा पूछता है कि मलेरिया के लिए वो भी पौधे से पाया जाता है, जब हम लोग जानेंगे, ठीक है, या तंबाकू हो गया, ऐसी बहुत सी सारी चीज़ें हैं जो कि पौधों से ही प्राप्त होती हैं। औषधीय कुछ पौधे हैं, पौधों में जल का अधिग्रहण या संचरण, या पौधे जैसे अपने मूल रोम से जब जड़ों से खींचते हैं मूल रोम की मदद से तो ऊपर कैसे जाता है, तो जल है तो आप लोग याद कर लीजिए जाइलम, ठीक है।
जाइलम की मदद से ऊपर जाएगा, ठीक। या फिर फल है तो फ्लोएम यानी कि जो खाद्य भाग हैं, अन्य मिनरल्स हैं, वो कैसे ऊपर जाते हैं तो फ्लोएम की मदद से जाते हैं, ठीक। पौधे व उनके खाद्य भाग कि कौन सा पौधे का कौन सा भाग खाया जाता है, लाइक आलू क्या है तो तना है, मेरे कहने का ये मतलब है, ठीक है। तो उसका तना खाया जाता है, ठीक। किसी का फल खाया जाता है, किसी का फूल खाया जाता है, ठीक है। कोई कोई ट्रू फ्रूट होता है, कोई फॉल्स फ्रूट होता है, इस तरीके की चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। फिर आता है फसल चक्र कि भाई फसल जो है रोटेशन क्रॉप करते हैं कि एक फसल उगाते हैं फिर दूसरी फसल उगाते हैं फिर तीसरी फसल उगाते हैं, ठीक। इसमें दलहन दलहन फसलों से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। दलहन फसलें जैसे कोई भी दाल हो गई आपकी, रहर की दाल हो गई, तो राइजोबियम पाया जाता है उनकी जड़ों में, ठीक है। तो इससे भी प्रश्न पूछे हुए हैं। फल और उनके खाद्य भाग ये हमने अभी डिस्कस किया। मानव मानव शरीर, तंत्रिका तंत्र, मानव अंग, तो ये सब शॉर्ट डिस्कशन होगा, ठीक है, कि तंत्रिका तंत्र का क्या काम होता है, या मानव शरीर या मानव की खोपड़ी कौन सा अंग कहाँ है, ठीक है। मोटरी, सेंसुअर, थैलेमस, हाइपोथैलेमस, ठीक है, ये सब कुछ किससे आप अनुभव करते हैं, ठंडा गर्म, ठीक है, किससे अनुभव कर रहे हैं, प्रेम, घृणा, विषाद, दुख, ये सब किससे अनुभव कर रहे हैं, ठीक। फिर आता है रुधिर, रुधिर वर्ग, तो रुधिर वर्ग की खोज आपकी कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी, ठीक है। रुधिर क्या है, कितने टाइप का होता है, A B A B O, ठीक है, कौन सर्वदाता है, कौन सर्वग्राही है, ठीक है, ये सब हम लोग आगे चल के देखेंगे। अस्थियां और उनके नाम, कुछ ऐसी अस्थियां हैं जैसे शरीर की सबसे बड़ी अस्थि का नाम पूछ ले, शरीर की सबसे छोटी अस्थि का नाम पूछ ले, कान में उपस्थित तीन अस्थियां हैं नाम पूछ ले, तो इस तरह की चीज़ें भी हम सब कुछ डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर आता है मानव नेत्र, तो मानव नेत्र में बेसिकली कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं कि जैसे जो दोष होते हैं लाइक मायोपिया, निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि यानी कि निकट की दृष्टि सही है, दोष कहाँ है, दूर में है, तो निकट दृष्टि दोष वाले को दूर की चीज़ें नहीं दिखाई देंगी। इसी प्रकार होता है आपका दूर दृष्टि दोष। फिर हाइपर एस्टिग्मेटिज्म एक आता है और एक हाइपरमेट्रोपिया है शायद, ये एस्टिग्मेटिज्म एक आता है, उसका मुझे नाम नहीं मालूम, उसमें बेलनाकार लेंस लगाए जाते हैं, हिंदी में नाम अभी नहीं मालूम मुझे। तो फिर एक आता है, फिर इसके आगे आता है आपका राष्ट्रीय पार्क कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा है, जैसे बांधवगढ़ कहाँ है, मध्य प्रदेश में है, बांदीपुर कहाँ है तो आपका कर्नाटका में है, ठीक है, मानस कहाँ स्थित है, ठीक है। फिर उसके बाद इस तरह के जो हेमिस कहाँ स्थित है, ठीक है, और फूलों की उत्तराखंड में जो है आपका एक फ्लावर वैली नेशनल पार्क कहाँ पर है, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें भी आपसे फैक्चुअल पूछी जाएंगी। फिर अंतर्राष्ट्रीय दिवस आता है, अंतर्राष्ट्रीय दिवस जैसे इस बार ओलंपिक में बहुत सारे मेडल आ गए पैरालंपिक में, तो आपको याद रखना पड़ेगा कि 29 अगस्त को, ठीक है, खेल दिवस मनाया जाता है। ये मैं बस एक ट्रिक बना रहा हूँ, बस एक बात बता रहा हूँ, ठीक है। इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। या फिर कैंसर दिवस कब मनाया जाता है, वेटलैंड डे कब है, 2 फरवरी को है, ठीक है। इस तरह की चीज़ें भी आपसे पूछी जाती हैं। फिर आता है संक्षिप्त नाम, जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का एक बारी नाम पूछ लिया कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का नाम क्या है, नीति आयोग का फुल फॉर्म आपसे पूछ ले, ठीक है, या फिर इस तरह की अन्य चीज़ें हैं, आपसे कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है। जैसे अभी हाल ही के एग्जाम में मैंने देखा कि आपसे पूछा हुआ था नई शिक्षा नीति, ठीक है, नई N E P, N E P का फुल फॉर्म पूछा था, हिंदी में लिखा था शिक्षा नीति, यानी कि एन ई पी, ठीक है। हाल ही में जो शिक्षा नीति लॉन्च हुई है एन ई पी, उसका फुल फॉर्म क्या है, तो ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी है या कुछ और है, ठीक है, नई शिक्षा नीति है या समथिंग एल्स। फिर आप लोग आते हैं नदी परियोजनाएं, जैसे तुलबुल परियोजना आपकी कहाँ है, झेलम पर है, ठीक। उसके बाद आपका दामोदर कहाँ है, तो दामोदर नदी पर है, ठीक है। फिर आपकी आ गई नागार्जुन सागर कहाँ है, कृष्णा नदी पर है, जो कि अभी हाल ही की परीक्षाओं में पूछा भी जाता था, मोस्ट रिकमेंडेड बहुत ज़्यादा पूछता है। फिर आपका एक परियोजना अभी बन रही है, अ, शायद मुझे लगता है चिनाब पर बन रही है, चिनाब पर बनने वाली एक परियोजना के बारे में। फिर दुलहस्ती है और अन्य भी परियोजनाएं हैं, इनके विषय में आपसे पूछ सकता है, ठीक है। मैं इसलिए जम्मू कश्मीर का ज़्यादा नाम ले रहा हूँ नदी परियोजनाओं में, क्योंकि जम्मू कश्मीर अभी एक हॉट टॉपिक है, तो वहाँ से परियोजनाओं का नाम पूछा जा सकता है। फिर मापक यंत्र, ठीक है, जैसे स्फैग्मोमैनोमीटर से क्या नापा जाता है, तो ब्लड प्रेशर नापा जा रहा है, ठीक है। स्टेथोस्कोप से क्या नापा जाता है, दिल की धड़कन नापी जाएगी, ठीक है। आ, इसी तरह से अमीटर हो गया, अल्टामीटर हो गया, फैदोमीटर हो गया, सोनार हो गया, हर चीज़ें आपको एक विस्तृत रूप में पढ़ाई जाएंगी। रोग और उनके उनके कारण कि कोई रोग हो रहा है तो वेक्टर क्या है, वेक्टर यानी कि जो उसको प्रेषित कर रहा है, लेके जा रहा है, ठीक है। तो वेक्टर क्या है, कारक क्या है, यानी कि वायरस से हो रहा है, प्रोटोजोआ से हो रहा है, ठीक है। जैसे निद्रा रोग होता है सीसी फ्लाई से, तो उसमें कारण फिर उसके पीछे क्या है, जैसे वायरल वायरस जनित रोग है या जीवाणु जनित रोग है, ठीक है ना। फिर आता है लोक नृत्य, अलग अलग प्रदेशों के अलग अलग लोक लोक नृत्य फेमस हैं, जिसमें बिहू एक अनेकों बार पूछा हुआ प्रश्न है कि बिहू कहाँ का है, गरबा कहाँ का है। तो कुछ चीज़ें हम लोग की सुनी हुई हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग की नहीं सुनी हुई है, तो हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। क्लासिकल डांस कितने हैं, कथक कहाँ का है, कथकली कहाँ का है, ठीक है, मोहिनीअट्टम कहाँ का है, ये हमेशा हम पढ़ते हैं और भूलते रहते हैं। तो इसके विषय में एक विशेष विस्तृत चर्चा, फोटो के साथ चर्चा, ठीक है, आपका जैसा सहयोग रहेगा उस प्रकार हम लोग वीडियो बना करके आप लोग को जिसमें कंफर्टेबल होगा उस हिसाब से हम लोग इसको समझाएंगे। फिर आता है आपका मापक यंत्र, रोग, उनके कारण, लोक नृत्य, vitamin A B C D vitamin है, ई विटामिन है, ठीक है, के विटामिन है, ठीक है।
तो इसमें पूछता है कि कौन सा वसा में घुलनशील विटामिन है, कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है। तो आपको जानना है कि विटामिन सी यानी कि नींबू, वो तो हम लोग सीधा घोल लेते हैं और पानी में घुल जाता है, ठीक है, तो वाटर सॉल्युबल है, सॉरी जल में घुलनशील विटामिन, वसा नहीं, जल में घुलनशील है बी और सी, और अन्य जो ए डी ई के हैं वो आपके वसा में घुलनशील विटामिन है, ठीक है। फिर कुछ पुस्तकों के नाम और उनके लेखक, तो ये पुस्तकें आपके विज्ञान से भी संबंधित हो सकती हैं, जैसे सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट या इसी तरह से और भी अगर कोई पुस्तक होगी जो कि चर्चा में हो उनका नाम पूछ सकता है, या फिर पुरानी कुछ पुस्तकें, ठीक है, जैसे महात्मा गांधी से संबंधित कोई पुस्तक, कुछ भी पूछा जा सकता है। तो इसमें कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकों के नाम जो पूछे हुए हैं या फिर जो संभावित हैं या फिर आ सकते हैं, ठीक है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम यहाँ पर पुस्तकों के नाम डिस्कस कर लेंगे। अब आता है हिस्ट्री का पोर्शन। तो हिस्ट्री का पोर्शन अभी मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है क्योंकि हिस्ट्री का पोर्शन थोड़ा वास्ट है, ठीक है। तो हम अपनी समझ के अनुसार और समय को देख करके हिस्ट्री के पोर्शन को डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों आज के लेक्चर में हम बस इसका एक आउटलाइन क्रिएट कर रहे थे कि किस तरीके से परीक्षा का प्रारूप होगा, परीक्षा में क्या पूछा जा सकता है, ठीक है। हमने syllabus डिस्कस किया कि पाँच सब्जेक्ट आएंगे, तीस नंबर सारे सब्जेक्ट्स के होंगे और तीस क्वेश्चंस भी होंगे, और आपको शायद तीस क्वेश्चन करने के लिए तीस मिनट का समय भी मिलेगा। कोई नकारात्मक अंक नहीं है। और पहला सब्जेक्ट स्कोरिंग, यानी कि कम समय में अधिक स्कोर करने के हिसाब से, ठीक है, हमने चूज़ किया कि हम आपको पर्यावरण अध्ययन सबसे पहले पुराने प्रश्नों के आधार पर ख़त्म कर देंगे, जिसमें आपके सहयोग की हमें अपेक्षा है, ठीक है। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज के लेक्चर को यहीं ख़त्म करते हैं। अगले लेक्चर में हम मिलेंगे एक नए जोश और उल्लास के साथ। तब तक आप हमेशा याद रखिए, जो मेरा कोट था उसको आप हमेशा याद रखिए कि जहाँ तक रास्ता दिख रहा है वहाँ तक चलिए, आगे का रास्ता वहाँ पहुँचने के बाद दिखने लगेगा। धन्यवाद।